एवरीवन, लास्ट लेक्चर में हम लोगों ने स्टार्ट किया था अपना लैंड का चैप्टर, जिसमें हम लोगों ने लैंड की डेफिनेशन समझी थी और कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ लैंड समझा था। आज हम लोग प्रोडक्टिविटी ऑफ लैंड जाने क्या होता है। लैंड में डिफाइन किया था कि हमने कोई भी land is the basic factors of production, पहली चीज़ जानते हैं हम लोग, और it is one of the most important elements of factor production. तो फैक्टर प्रोडक्शन में ही मोस्ट इंपॉर्टेंट एलिमेंट होता है that is land. अगर लैंड नहीं हुआ तो फिर प्रोडक्टिविटी की तो बात ही आप छोड़ दीजिए, capital formation, productivity, infrastructures, growth, growth, तो ये सब चीज़ें होगी नहीं अगर लैंड एग्जिस्ट नहीं करेगी। तो यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, productivity of land refer to extent of the efficiency output per unit of the piece of land. तो प्रोडक्टिविटी ऑफ लैंड क्या होता है कि कितना ज़्यादा आउटपुट रिटर्न मुझे मिलता है एक पर्टिकुलर लैंड से, ठीक है। तो लैंड पर तो किसी की प्रोडक्टिविटी जो होती है वो डिपेंड करती है आउटपुट पर, किसके, लैंड के आउटपुट पर। जितना ज़्यादा आउटपुट होगा उतनी ज़्यादा हाई प्रोडक्टिविटी वहाँ पे मानी जाएगी। अब जैसे एग्जाम्पल कमर्शियल और एग्रीकल्चर, दो चीज़ें लेते हैं हम लोग, नॉन एग्रीकल्चर या एग्रीकल्चर हम लोग कह सकते हैं। एग्रीकल्चर की अगर बात करें तो मोस्ट सूटेबल लैंड कौन सी होगी प्रोडक्टिविटी की, शहर के बीच की ज़मीन या नहर, गाँव में नहर के किनारे के किनारे की ज़मीन। तो आंसर होगा सर नहर के किनारे की ज़मीन जो गाँव में है वो मोर इफेक्टिव लैंड मानी जाएगी for the cultivation agriculture purpose. तो productivity of land in that particular field, in case of agriculture field, is more highly productivity as compare to the, the good which is, uh, situated in urban area, ठीक है। सिमिलरली अब we are talking about the commercial land. तो कमर्शियल लैंड के लिए हम लोग क्या करेंगे कि अगर कमर्शियल लैंड है कोई जिसमें मार्केट लैंड, मार्केट तो कमर्शियल पर्पस के लिए आप बाइंग सेलिंग करना चाहते हैं, आपका काम है ट्रेडिंग करना, कॉमर्स का, ठीक, कॉमर्स करना या buying selling of good and services को बेचना, तो आप कौन सी लैंड आपके सबसे सिचुएटेड होगी? तो लोग कहेंगे कि सर आ, सबसे इजी होगी, वो सबसे अच्छी लैंड वही होगी जो मार्केट के अंदर हो और नियर टू मार्केट हो, ये ठीक है, तो वो ज़मीन सबसे बेहतर होगी। तो यहाँ पर जो आउटपुट मिल रहा है in the term of money मिल रहा है, वहाँ आउटपुट मिल रहा है in the term of crops मिल रहा है। तो यहाँ पे जो मनी मिल रहा है टर्म गुड एंड सर्विसेज के फॉर्म में मिल रहा है। तो अगर हम लोग को, को कोई मैन्युफैक्चरिंग का काम करना है, प्रोडक्शन का काम करना है, डिस्ट्रीब्यूशन का काम करना है, सेल्स का काम करना है, तो मेरे लिए चौक, जो इलाहाबाद के अंदर चौक कहते हैं हम लोग, जैसे जैसे चौक का मतलब बाज़ार होता है, तो वो बाज़ार की जो मार्केट होगी, लैंड होगी, वो मेरे लिए हाईली प्रोडक्टिविटी कहलाएगी in case of trade, buying and selling of good and services. लेकिन अगर हम लोग एग्रीकल्चर की बात करें तो वहाँ पर सबसे प्रोडक्टिविटी लैंड कौन सी कहलाएगी, जहाँ पर फर्टाइल अच्छी हो, सॉइल अच्छी हो, जहाँ पे टीलिंग अच्छी हो, ठीक, तो ये सब सुविधा वहाँ पर पॉसिबल हो पाए। तो लैंड की डिफरेंट डिफरेंट मीनिंग होती है अकॉर्डिंग सर्कमस्टेंसेस। अब एवरेज प्रोडक्टिविटी ऑफ लैंड क्या होता है? तो average productivity land is defined as output obtained from the land divide by the area of the piece of land. मतलब output upon area of land कर देंगे तो हमारा क्या आ जाएगा, average productivity of land. Sorry, हाँ, अब marginal productivity of land, marginal productivity land होती है increasing the output obtain from the land due to increase the one one unit of land. एक यूनिट लैंड को बढ़ा के प्रोडक्टिविटी को जो इंक्रीज किया जाता है, ठीक है, डिफरेंस को हम लोग मार्जिनल कहते हैं। Additional production has obtain by additional consumption of the commodity, ठीक है, ये चीज़ें हमारा होता है क्या चीज़, मार्जिनल आउटपुट। अब हम लोग पढ़ेंगे क्या चीज़, factor affecting productivity of land. अब ये क्या चीज़ें होती है, अब ऐसे कौन कौन से फैक्टर, फैक्टर माने हमारे तत्व होते हैं जो अफेक्ट करते हैं प्रोडक्टिविटी, मतलब कि उसके रिटर्न्स पर, उसके आउटपुट पर, ठीक है। यहाँ प्रोडक्टिविटी मतलब होती है उसकी क्वालिटी ऑफ लैंड हम लोग कह सकते हैं, या एफिशिएंसी ऑफ लैंड हम लोग कह सकते हैं, या उसकी output return of the land हम लोग कह सकते हैं। यहाँ प्रोडक्टिविटी का कई मीनिंग लिख लेगी। तो कौन कौन सी ऐसी ऐसी एक्टिव फैक्टर्स हैं, एलिमेंट्स हैं जिसको ध्यान रखना है जो हमारी प्रोडक्टिविटी और लैंड पर असर डालते हैं, आउटपुट पर असर डालेंगे। तो फर्टिलिटी ऑफ लैंड, देखिए अब हमको अगर लैंड में प्रोडक्टिविटी करनी है, एग्रीकल्चर एक्टिविटीज़ को परफॉर्म करना है, ठीक है, तो वो सबसे सूटेबल कहाँ होगी, वो रिच सॉइल वहाँ पर होगी जहाँ पर नहर होगी, रिवर्स होंगे, ठीक है, वहाँ की सॉइल फर्टिलिटी अच्छी होगी, ठीक है।
और क्वान्टिटी और फैसिलिटी वहाँ पर मतलब कि फर्टिलिटी ईजिली पॉसिबल हो सकेगी, ठीक है। तो उसको as compare to the urban area जहाँ पर फर्टिलिटी कायदे से नहीं हो सकती, वहाँ रिवर नहीं है, तो ये सब चीज़ें हमारी देखती है। एक फर्टिलिटी ऑफ लैंड हमारे आउटपुट पर अफेक्ट डालती है। जहाँ प्रोडक्टिविटी ज़्यादा होती है, ठीक है, फर्टिलिटी ज़्यादा होती है, वहाँ पे आउटपुट भी ज़्यादा होता है। जहाँ फर्टिलिटी कम होगी वहाँ आउटपुट भी कम होगा, और फर्टिलिटी सिर्फ वहीं पे कम होती है जो नियर, जो अगर हम एग्रीकल्चर की बात करें तो जो फार अवे है किससे, टू the river से, तो रिवर से अगर कोई चीज़ दूर है तो उस सिचुएशन में वहाँ पर फर्टिलिटी कम हो जाएगी और वहाँ का आउटपुट भी कम हो जाएगा। नेक्स्ट हमारा कौन सा पॉइंट है, हम्म, purpose use of land. The productivity of land directly related to the purpose utilization. For example, क्या a piece of land situated in the heart of the city is most suitable for the construction of the house and marketplace, है ना। जो ज़मीन हमारी शहर के बीच में सिचुएटेड है तो वहाँ पर उस लैंड की मोर यूटिलाइजेशन, मतलब उसका फ़ायदा उठाना है हमको। यूटिलाइजेशन मतलब होता है उसकी फ़ायदा, फ़ायदा उठाना, यूटिलिटी मतलब फ़ायदा, सेटिस्फैक्शन पावर, ठीक है। तो उसका अगर सेटिस्फैक्शन ऑब्टेन करना है लैंड से तो देखना पड़ेगा कि लैंड किस एरिया में सिचुएटेड है। Suppose the land is situated in the market place या कोर ऑफ the city, तो it is very suitable for the market purpose और the construction purpose, not for the agriculture purpose. अब देखिए, अगर आप ऐसी जगह पे एग्रीकल्चर करेंगे तो आपने जो रिसोर्सेस उसका वर्स इस्तेमाल कर दिया, ठीक है। तो शहर के बीच में जहाँ पे आपको ज़्यादा रिटर्न मिल रहा है मार्केट की वजह से, वहीं पे आप एग्रीकल्चर करेंगे और रिटर्न कम कमाएँगे, क्योंकि आपका ज़मीन छोड़ शहर में ज़मीन कम होती है। और आप सपोज़ कीजिए कि जैसे आपकी ज़मीन है चार सौ गज ज़मीन रोड पर, चौक में या सिविल लाइन्स में, अब वहाँ पर आप मार्केट खोल करके पैसा कमाना चाहते हैं या एग्रीकल्चर करके वहाँ से क्रॉप से पैसा कमाना चाहते हैं। अगर तो कोई भी हो बोलेगा कि नहीं सर मार्केट बनाएँगे सिविल लाइन्स में, उसको रेंट पे उठाएँगे तो उससे ज़्यादा रिटर्न मिलेगा। और अगर हम यहाँ एग्रीकल्चर करते हैं और एग्रीकल्चर के जो क्रॉप्स होंगे, सीरियल्स होंगे, उसको जो ऑब्टेन करेंगे उसको बेचने पर कम पैसा मिलेगा। तो बेटर यही है कि यहाँ मार्केट प्लेस बनाया जाए। तो वो लैंड जो कोर ऑफ the city में सिचुएटेड है तो वो ज़्यादा सूटेबल होगी किसके लिए, किसके लिए होगी, मार्केट बनाने के लिए। और जो गाँव में होगी ज़्यादा सूटेबल किसके लिए होगी, एग्रीकल्चर की, वहाँ मार्केट नहीं बनेगा, ठीक है। लोकेशन ऑफ लैंड, नेक्स्ट क्या हमारा लोकेशन ऑफ लैंड।
The location of land affected the productivity of a great extent. The near to, अब वही चीज़ है कि मार्केट प्लेस से अगर ज़्यादा है तो वहाँ पर आराम से ट्रांसपोर्टेशन हो सकता है, अगर बहुत दूर हुआ तो ट्रांसपोर्टेशन पॉसिबल नहीं हो पाएगा, ठीक है। तो आप जो प्रोडक्टिविटी ऑफ लैंड डिपेंड करती है किस पे, उसके लोकेशन पे। अगर वो जो आपके जो लैंड सिचुएटेड है बहुत दूर, तो वहाँ पर जो लोकेशन के बहुत दूर होने पे ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम डैमेज हो जाएगा, जिससे जो आपकी लैंड पे जितना इनपुट होना चाहिए उतना इनपुट पॉसिबल हो नहीं पाएगा। जब इनपुट नहीं हो पाएगा तो आउटपुट भी हमको रिटर्न उससे इतना नहीं मिलेगा। फिर क्या है, improvement done on the land by increasing the irrigation potentials. तो अब यहाँ पे क्या है, the permanent improvement done on the land by generating the artificial means of irrigation, ठीक है। इरिगेशन हम लोग को रेगुलर करते रहना चाहिए, सिंचाई इसे कहा जाता है। आर्टिफिशियल कर सकते हैं ट्यूबवेल के थ्रू या किसी और के थ्रू या पाइपलाइन के थ्रू हम लोग वहाँ पे इरिगेशन कर सकते हैं। Well, tubewell, canal, tank etcetera, जिसे आर्टिफिशियल इरिगेशन फैसिलिटी कहा जाता है, ठीक है। Help to keep the water supply regular and having the positive effect on the productivity of land. तो इम्प्रूवमेंट करना, लैंड की जो इम्प्रूवमेंट है अगर वो आप प्रॉपरली कर रहे हैं तो कोई भी लैंड को हम लोग बेटर यूटिलाइज कर सकते हैं और उसकी प्रोडक्टिविटी को इंक्रीज कर सकते हैं। तो productivity of the land also depend on the improvement और improvement done on land by increasing the irrigation potential, ठीक है। इरिगेशन करने की वजह से प्रॉपरली या आर्टिफिशियल, इसे कह सकते हैं artificial means of irrigation properly करने से उसकी प्रोडक्टिविटी को इंक्रीज किया जा सकता है। उसके बाद कितना है, एबिलिटी टू ऑर्गेनाइज, ऑर्गेनाइजर होगा। नेक्स्ट पॉइंट, ठीक है। The land is a passive factor of production, so it is essential to combine it with other active factors. The correct, uh, correct proportions to achieve the optimum productivities, ठीक है। तो अगर हम लोग जो सही डिसीजन लेंगे तो मैक्सिमम प्रोडक्टिविटी भी इंक्रीज होगी। According to the time and situation हमको तुरंत डायनेमिक इन नेचर डिसीजन लेना है। जो डायनेमिक नेचर होता है, एक डिसीजन लेना है which is dynamic in nature, ठीक है, अकॉर्डिंग टू सिचुएशन उससे प्रोडक्टिविटी इंक्रीज की जा सकती है। फिर क्या, land ownership law laws. The land ownership law prevailing in the country having a significant influence on the productivity of land, ठीक है। When a full ownership Is conferred and confer the ownership taking the more interest in development, ठीक है। तो उससे हमारे क्या है, अगर ओनरशिप जो है, ओनर है, owner taking more interest in development, ठीक, तो हमारा क्या होगा, प्रोडक्टिविटी इंक्रीज होगी। या example, the productivity automatically improve but the poor farmer work as tenants, ठीक, as a tenant on the tenancy farmer, ठीक है, which make them the uninterested improvement and productivity. अगर कोई भी फार्मर है वो टेनेंट उधार टेनेंट पे, मतलब ऐसा लैंडलॉर्ड उसने लैंडलॉर्ड के अंदर वो प्रोडक्शन कर रहा है तो उसका इंटरेस्ट जो होगा उस पर्टिकुलर चीज़ पे आएगा नहीं, क्योंकि भाई हमारी चीज़ जब नहीं होती तो हमको उसको ले करके इंटरेस्ट क्रिएट नहीं होता। इंटरेस्ट क्रिएट नहीं होगा तो प्रोडक्शनिटी भी, प्रोडक्टिविटी भी कहीं ना कहीं डैमेज होगी। अब कोई चीज़ मुझे मेरी नहीं है, उसको किसी न किसी वो उसको हम यूज़ कर रहे हैं तो उसको ख़राब होने से, सही होने से मेरे ऊपर अफेक्ट नहीं पड़ेगा, ठीक है। तो ये चीज़ें होती हैं। तो ओनरशिप में यहाँ पे क्या लिखेंगे, लैंड ओनरशिप लॉस क्या कहता है कि ओनरशिप जो होता है, जो अगर कोई भी लैंड को हमने किसी को किराए पे दे दिया कल्टीवेशन के लिए तो वो इतने इंटरेस्टिंग नहीं होगा, तो ओनर को ही खुद इंटरेस्ट लेना होगा किसी चीज़ को प्रोडक्शन करने के, प्रोडक्ट प्रोडक्शन करने या उत्पादन करना या क्रिएट करना, ठीक है। उसके बाद क्या है हमारा नेक्स्ट, इतना पॉइंट काफ़ी है। उसके बाद क्या है, लेसन एट लैंड, बस आके बाकी तो भाई आप लोग जानते हैं कि हम लोग ने सारी चीज़ें कवर कर ली, लैंड हमारा कवर हो गया है। Thank you class.